नमस्कार दोस्तों, Sumit Bhardwaj Classes में आप सभी का फिर से स्वागत है। जैसे कि आप सभी को पता है कि जो पीआरटी लेवल हो गया या और कोई भी हो गया, उसमें मैथ का वेटेज क्या है, बहुत अच्छा रहने वाला है। तो मैथ का पेपर ही क्या है या मैथ ही आपको डिसाइड करेगा कि आपका पेपर क्लियर होगा या नहीं। उसी को मद्देनज़र रखते हुए हम आज की वीडियो में मैथ का टॉपिक करेंगे। पहले मैं उसके फॉर्मूले करवाऊंगा और फिर क्या है मैं उस पर प्रैक्टिस क्वेश्चन करवाऊंगा कि किस प्रकार से उस पर प्रैक्टिस क्वेश्चन बन सकते हैं। जैसे कि पीआरटी में मैथ 40 नंबर का रहने वाला है, अगर मैं रीजनिंग को भी ऐड कर दूं वो भी मैथ से रिलेटेड ही है, तो टोटल मैथ क्या है 50 नंबर का रहने वाला है। ठीक है, तो फिर हम बात करते हैं कि आज का जो टॉपिक है, मैंने पिछले कुछ पेपर देखे हैं और उनको मद्देनज़र रखते हुए तो मैंने यही एक नेक्स्ट कंक्लूजन निकाला है कि भाई जो मेंसुरेशन का पार्ट है उसमें से छः से सात क्वेश्चन क्या है पक्का आ रहे हैं पेपर के अंतर्गत। तो वही मेंसुरेशन का पार्ट करेंगे। पहले मैं उसके फॉर्मूले करवाता हूँ, फिर प्रैक्टिस क्वेश्चन करवाता हूँ। पूरी वीडियो के साथ बने रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं हम टॉपिक।
जाएंगे। चलो शुरू करते हैं। आज के टॉपिक का नाम है अपना क्यूब और क्यूबॉइड। क्या है? क्यूब और क्यूबॉइड, जो कि ये थ्री डी में काउंट होता है। ठीक है, टू डी के तो मैन मैन हमने कर लिए थे, आज हम थ्री डी के जो मेन टॉपिक हैं वे स्टार्ट कर रहे हैं। ठीक है, क्यूब को हिंदी में बोलते हैं घन और क्यूबॉइड को बोलते हैं हम घनाभ। ठीक है, क्या बोलते हैं? घन और घनाभ। देखो, सबसे पहला वॉल्यूम, कि क्यूब का वॉल्यूम बताओ क्या होगा। वॉल्यूम को हम बोलते हैं आयतन। ठीक है, वॉल्यूम को क्या बोलते हैं? आयतन। तो क्यूब का जो वॉल्यूम होगा ये होता है ए का क्यूब। क्या होता है? ए का क्यूब। ए क्या है? ए साइड है, जो भी घन की साइड दी हुई है ये उसकी साइड है। मैं आगे जो प्रैक्टिस क्वेश्चन करवाऊंगा, जो आपके सारे डाउट है वो सारे क्लियर हो जाएंगे। बस अब जो बोल रहा हूँ एक बार उसको ध्यान से देखते जाओ। ठीक है, तो ए क्या है लिख भी देता हूँ मैं। ए जो साइड है ये है, तो हम ये भी बोल सकते हैं कि साइड का क्यूब क्या रहेगा, क्यूब का वॉल्यूम रहेगा। ठीक है, दूसरा देखो T S A. T S A क्या है? टोटल सरफेस एरिया। इसको हिंदी में बोलते हैं संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल। टोटल सरफेस एरिया और हिंदी में बोलते हैं संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल। तो इसका क्या फॉर्मूला रहता है, सिक्स ए स्क्वायर। ए क्या है फिर, साइड, मतलब कि सिक्स एस स्क्वायर भी बोल सकते हैं या फिर ए स्क्वायर भी बोल देते हैं, ठीक है। फिर आता है नंबर तीन पर डायगोनल। डायगोनल तो आप सभी को पता होगा क्या होता है, विकर्ण। क्या होता है, विकर्ण। तो इसका फॉर्मूला क्या है, root three into side, root three into side, या फिर मैं ये भी लिख सकता हूं रूट थ्री इंटू ए, ठीक है। नंबर चार पर आता है L S A. L S A क्या होता है कि जो वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, इसको क्या बोलते हैं हम हिंदी में, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। तो इसका फॉर्मूला क्या रहेगा, फोर इंटू साइड का स्क्वायर, ठीक है। बस आपको ये सिंपल से चार फॉर्मूले याद रखने हैं। फिर देखो मैंने क्या बताया कि जो क्यूब है इसका वॉल्यूम क्या होता है, साइड जो दे रखी है उसका आप क्यूब कर दो, उसका वॉल्यूम हो जाएगा। और सिक्स ए स्क्वायर जो होता है वो टोटल सरफेस एरिया होता है, जिसको हम संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल बोलते हैं। डायगोनल क्या होता है, रूट थ्री इंटू साइड होता है। एल एस ए क्या होता है, जिसको हम वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल बोलते हैं, या फिर मैं ये भी बोल सकता हूँ कि जो एरिया ऑफ फोर वाल्स, मतलब कि जो क्षेत्रफल है चार दीवारों का, वह बताओ क्या रहेगा। तो चार दीवारों का मतलब चार, क्षेत्रफल का मतलब जो साइड दे रखी है उसका स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि चार दीवारें हैं तो दो तो सेम रहेंगी, दो सेम रहेंगी, तो इसलिए मैंने क्या कर दिया, आमने सामने वाली तो सेम रहेगी, साइड का स्क्वायर कर दिया, ठीक है। तो ये वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होगा। बस ये सिंपल से चार फॉर्मूले हैं आपको याद रखने हैं, ठीक है। अब क्यूबॉइड के फॉर्मूले बताता हूँ मैं क्यूबॉइड के आपको। देखो सबसे पहला वही वॉल्यूम, जिसको हम आयतन बोलते हैं। तो क्यूबॉइड का वॉल्यूम क्या होता है कि लेंथ गुणा ब्रेंथ गुणा हाइट, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, ठीक है। ये क्या होता है, क्यूबॉइड का आयतन होता है। दूसरे नंबर पर आता है T S A. T S A का मतलब क्या है, टोटल सरफेस एरिया, मतलब कि जो संपूर्ण पृष्ठ है उसके पूरे पृष्ठ का जो क्षेत्रफल है वो बताओ क्या रहेगा। तो पूरे पृष्ठ का क्षेत्रफल रहेगा two L B plus B H plus H L, ठीक है। क्या कर दिया, two into L B, B H और एच एल, ठीक है। तो ये इसका जो संपूर्ण पृष्ठ है ना उसका क्षेत्रफल रहेगा, ठीक है। नंबर तीन पर आता है डायगोनल।
डायगोनल को हम क्या बोलते हैं? विकर्ण। ये रहेगा root length plus breadth plus height, इनका रूट हो जाएगा लंबाई का स्क्वायर, चौड़ाई का स्क्वायर और ऊंचाई का स्क्वायर, ये डायगोनल हो जाएगा, ठीक है। फिर नंबर चार पर आता है एल एस ए, या फिर मैं इसको ये भी बोल सकता हूँ कि जो वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल है, या फिर मैं इसको ये भी बोल सकता हूँ कि एरिया ऑफ फोर वॉल्स, ठीक है। तो इसका क्या रहेगा? Two L plus B into H, ठीक है। तो ये क्या रहेगा? ये इसका फॉर्मूला रहेगा। अब आता है एक फॉर्मूला कौन सा, कि जो आसन फलक है ना उनका वॉल्यूम बताओ क्या रहेगा। आसन फलकों का वॉल्यूम बताओ जिसको हम आयतन बोलते हैं। देखो इनको मैं करवा के तो आपको दिखा भी दूं ये कैसे निकले, ये कैसे निकले, ये कैसे निकले, ठीक है, या आगे करवा के बता देंगे। अभी के लिए आप डायरेक्ट ये फॉर्मूले याद कर लें, ठीक है। तो आसन फलकों का आयतन कैसे निकलेगा देखो, देखते हैं। देखो जो आसन फलक है उसका क्षेत्रफल क्या होता है, मैंने मान लिया ए बी सी, क्योंकि क्यूबॉइड है तीनों साइड होंगी, ठीक है। तो मैं मान लेता हूं कि लेंथ ब्रेथ किसके बराबर है, ए के, ब्रेथ इनटू हाइट किसके बराबर है, बी के, और हाइट इनटू लेंथ किसके बराबर है, सी के, क्योंकि ये मैंने मान रखी थी। तो तीनों किसके बराबर आ गई, इसके बराबर आ गई। तो नीचे देखो अब हर वर्ड कितनी बार आया है, दो बार आया है, तो मैं लिख सकता हूँ length into breadth into height का स्क्वायर, क्योंकि दो बार आया है तो लिख लिया मैंने, इन सभी को आपस में मल्टीप्लाई करूँगा तो ठीक है। और इस साइड क्या आया, ए बी सी आया, ठीक है। ये किसका फॉर्मूला होता है, length into breadth into height. देखो किसका फॉर्मूला होता है, वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है। तो मैं लिख सकता हूँ वॉल्यूम, और क्या है वॉल्यूम का क्या है, ये स्क्वायर किसके बराबर है, ए बी सी के बराबर है। अब वॉल्यूम का स्क्वायर मैं हटाऊंगा तो क्या उस तरफ क्या चला जाएगा, रूट चला जाएगा, तो ए बी सी हो जाएगा। तो जो आसन के फलक हैं उनका क्षेत्रफल, उसका आयतन क्या रहेगा, रूट ए बी सी रहेगा। क्या रहेगा, रूट ए बी सी रहेगा। तो इसलिए आपको ये निकालने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट याद रखो रूट ए बी सी, ठीक है। अब सम करवाऊंगा, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लें इन फॉर्मूलों का और एक बार नज़र मार लें, ठीक है। चलो अब सम स्टार्ट करते हैं।
देखो पहला सम क्या कहता है, पहला सम कहता है कि लेंथ ब्रेथ एंड हाइट एक क्यूबॉइड की, मतलब कि एक घनाभ की लंबाई चौड़ाई ऊंचाई कितनी है, क्यूबॉइड की लेंथ कितनी है, उसने दी आठ सेंटीमीटर, सॉरी आठ मीटर, ब्रेथ दी उसने छः मीटर और हाइट दी उसने मेरे को पाँच मीटर। ठीक है, समझ गए। एक घनाभ की उसने लंबाई आठ दी, चौड़ाई छः दी और ऊंचाई पाँच दी, और पूछ रहा है कि वॉल्यूम बताओ, टोटल सरफेस एरिया बताओ, ठीक है, और जो मैक्सिमम डायगोनल है वो भी बताओ। उसने सारी चीज़ पूछ ली इसमें कि वॉल्यूम बताओ मतलब कि आयतन बताओ, टोटल सरफेस एरिया बताओ मतलब कि संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल बताओ, और डायगोनल बताओ मैक्सिमम तो मतलब कि विकर्ण बताओ। ठीक है, तो वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है आपके दिमाग में क्लिक करेगा, जिसका फॉर ये फॉर्मूले याद है जो मैंने बताए हैं। तो घनाभ का क्या होता है वॉल्यूम का formula, length into breadth into height, मतलब कि इन तीनों की मैं आपस में गुणा कर दूंगा तो मेरा आयतन निकल के आ जाएगा। तो क्या है मेरी तीनों side, eight into six into five, तो कितना हो जाएगा दो सौ चालीस मीटर क्यूब हो जाएगा। ठीक है, तो क्यूबॉइड का वॉल्यूम क्या आ गया इसमें, 240 मीटर क्यूब आ गया। अब आगे बात करता है टीएसए, मतलब कि संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल। अगर आप किसी के दिमाग में संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल याद है तो आपके दिमाग में एक सेकंड भी नहीं लगेगी। कैसे कि मेरे को पता है two L B plus B H plus H L किसका फॉर्मूला होता है, जो घनाभ है उसके संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल, उसका फॉर्मूला होता है टी एस ए का फॉर्मूला होता है। तो टू एल और बी कितना, आठ छिक अड़तालीस में गुना कर देता हूँ direct, plus B into H मतलब कितना, पाँच छिक तीस, प्लस एच एल पाँच अठे चालीस। ठीक है, तो ये कितने के बराबर आ गया मेरा, टू इंटू एक सौ अठारह को मैं कितना आ जाएगा मेरा, दो सौ छत्तीस मीटर जो स्क्वायर है ये मेरा टी एस ए आ जाएगा, मतलब कि संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल आ जाएगा। तो सिंपल सा है, देखो अगर मेरे को फॉर्मूले याद हैं तो कितनी जल्दी सब निकल रहे हैं, निकल रहे हैं ना। तो आगे देखो डायगोनल, डायगोनल का भी अगर आपको क्यूबॉइड का घनाभ का डायगोनल का फॉर्मूला याद है तो आप एक मिनट में कर दोगे। क्या फॉर्मूला बताया था मैंने कि रूट लेंथ का स्क्वायर, ब्रेथ का स्क्वायर प्लस हाइट का स्क्वायर। अब मेरे को लेंथ दे रखी है उसने, क्या दे रखी है, आठ का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर। तो आठ का स्क्वायर कितना होता है, चौंसठ प्लस छत्तीस प्लस पच्चीस। तो ये कितना हो गया मेरा, आप सभी को पता है, फाइव रूट फाइव जो है ये मेरा आंसर आ जाएगा। ठीक है, फाइव रूट फाइव। तो देखो अगर मेरे को फॉर्मूले याद थे तो एक मिनट में याद हो गए, एक मिनट में सम निकाल दिए, कुछ भी टाइम नहीं लगा। ठीक है, इसी प्रकार अपने सम का थोड़ा लेवल हम अप करते हैं, बढ़ाते हैं और देखते हैं किस प्रकार से हम आगे सम को निकाल पाते हैं। नेक्स्ट सम देखो, नेक्स्ट सम है कि जो रेस रेसो दिया हुआ है क्यूबॉइड का, देखो ratio of the sides of cuboid, मतलब कि रेशो दे रखा है मेरे को क्यूबॉइड के घनाभ का। क्या रेशो दे रखा है, पाँच रेशो चार रेशो तीन रेशो। ठीक है, एक तो मेरे को रेशो दे दिया और फिर उसने मेरे को टोटल सरफेस एरिया दे दिया। अब की बार उसने खुद मेरे को जो टी एस ए है, मतलब कि जो संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल है, ये भी दे दिया मेरे को। कितना दिया, चौरानवे सौ मीटर स्क्वायर जो है मेरे को टोटल सरफेस का एरिया दे दिया। तो पूछ क्या रहा है ये देखो, उसने पूछा कि वॉल्यूम बताओ क्या रहेगा, किसका वॉल्यूम बताओ, क्यूबॉइड का बताओ। देखो एक तो उसने मेरे को क्यूबॉइड का रेशो दिया, एक मेरे को टी एस ए दिया, और उसने पूछ क्या लिया मेरे को, वॉल्यूम पूछ ली। ठीक है, पिछली बार हमने टी एस ए खुद निकाला था, अब की बार उसने खुद दे रखा है। तो देखो सिंपल है, मैं लिख सकता हूँ रेशो दे रखा है तो लेंथ, ब्रेथ और हाइट। लेंथ का रेशो मैं पाँच की जगह क्या मान लेता हूँ, पाँच आर. आर का मतलब क्या, पाँच रेशो। ब्रेथ की जगह मैं क्या मान लेता हूँ, चार आर. आर का मतलब क्या, रेशो। और हाइट की जगह क्या मान लेता हूँ, थ्री आर. ठीक है, क्लियर, यहाँ तक मैं इनको मान लेता हूँ, मान लिया। अब देखो उसने टी एस ए मेरे को कितना दिया, चौरानवे सौ मीटर। अगर आपको टी एस ए का फॉर्मूला याद है तो क्या होता है, आप एक मिनट में बोलोगे कि सर जो क्यूबॉइड का टोटल सरफेस एरिया होता है उसका फॉर्मूला होता है कि two L B plus B H plus H L. ये किसके बराबर है, चौरानवे सौ के बराबर है। इसको कट करूंगा तो कितना आ जाएगा, दो चौके आठ, दो सत्ते चौदह, कितना आ जाएगा, सैंतालीस सौ आ जाएगा। ठीक है, समझ गए? कितना आ जाएगा? सैंतालीस सौ आ जाएगा। ठीक है, क्या है ये मेरा? नौ सौ चालीस है, सॉरी चौरानवे सौ की जगह क्या है? नौ सौ चालीस। तो ये कितना आ गया मेरा? चार सौ सत्तर आ गया। ठीक है, तो अब मेरे को एल बी की भी पता है। एल बी कितना है मेरे पास? पाँच और चार, तो पाँच चौके बीस प्लस बी एल चार तीय बारह प्लस एच एल पाँच चौ पाँच तीय पंद्रह। ठीक है, और ये कितने के बराबर है? चार सौ सत्तर के बराबर है। और ये सभी क्या थे? रेशो थे, तो इसलिए मैं लिख सकता हूँ डायरेक्ट आर का स्क्वायर। ठीक है, क्लियर। अब देखो ये कितने बन गए मेरा जोड़, सैंतालीस आर का स्क्वायर इक्वल कितने के बराबर है? चार सौ सत्तर के बराबर है। इसको कट करूंगा तो मेरा कितना आ जाएगा? सौ आ जाएगा। कितना आ जाएगा मेरा? सौ आ जाएगा। ठीक है, चौरानवे से था ये, चौरानवे सौ में से मैंने दो कट किया, कितना आया? सैंतालीस सौ आया। सैंतालीस सौ को मैंने सैंतालीस से कट किया तो कितना आ गया मेरा? सौ आ गया। सौ क्या आया? आर स्क्वायर बराबर है मेरा सौ, और आर की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास? दस आ गई। आर की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास? दस आ गई। फिर देखो ये क्या था, उसने टी एस ए मेरे को चौरानवे सौ दिया। ठीक है, टी एस ए का मेरे को फॉर्मूला पता था, two L B plus B H plus H L. ठीक है, ये कितना है? चौरानवे सौ के बराबर। एल बी की मेरे को पता ही है, पाँच आर पाँच चौके बीस, चार तीय बारह और एच एल पाँच तीय पंद्रह, ये मैंने यहाँ पर रख लिया। और ये किसके बराबर है? आर स्क्वायर के बराबर है। आर स्क्वायर क्यों किया? इनकी आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा? आर स्क्वायर आ जाएगा। ये कितना आ गया? सैंतालीस सौ। अब मैं इन तीनों को जोड़ूंगा, बीस बारह पंद्रह, ये कितना आया? सैंतालीस। सैंतालीस क्या आया? आर स्क्वायर. आर क्या है? रेशो। तो ये कितना आ गया? सौ। आर स्क्वायर किसके बराबर है? सौ के बराबर है। और आर की वैल्यू क्या हो जाएगी? इस तरफ जाके रूट हो जाएगा। देखो आर इक्वल क्या हो जाएगा? रूट। और सौ किसका रूट होता है? दस का रूट होता है। तो आर की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास? दस आ गई। ठीक है, तो अब मेरे पास रेशो निकल गया, तो मेरे पास जो ये चीज़ है इसमें रेशो की मैं टेक सकता हूँ। रेशो की जगह कितना है रेशो मेरा? दस। तो ये कितना निकल के आया? पचास, चालीस और तीस। अब उसने पूछा क्या है? वॉल्यूम बताओ। वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है? लेंथ गुना ब्रेथ गुना हाइट। तो लेंथ मेरी कितनी है? पचास, और हाइट कित, ओ, ब्रेथ कितनी है? चालीस, और हाइट कितनी आई है मेरी? तीस। तो ये कितना हो जाएगा? जो साठ हजार मीटर क्यूब, ये मेरा वॉल्यूम आ जाएगा। तो इस तरीके से हम इस सम को हल कर सकते हैं अगर फॉर्मूला पता है। देखो मैंने कुछ नहीं किया, टी एस ए चौरानवे सौ दे रखा था, इसका फॉर्मूला देखा और इसमें जो भी इक्वेशन थी पुट कर दी। पुट करने के बाद मेरा सम बस आगे तो भाई कैलकुलेशन करनी है, सोल्व करना है, ठीक है। फिर मेरे पास रेशो की जो वैल्यू है वह निकल के आ गई। रेशो की वैल्यू मैंने यहाँ पुट कर दी, तो यहाँ पुट करने के बाद मेरी लेंथ पचास आ गई, ब्रेथ चालीस आ गई, हाइट तीस आ गई। फिर उसने पूछा क्या था, वॉल्यूम। वॉल्यूम का भी फॉर्मूला मेरे को पता है, क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई। तो लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई करेंगे तो कितना आ जाएगा मेरा, जो साठ हज़ार है यह मेरा राइट आंसर निकल के आ जाएगा। तो इस तरीके से हम इस सम को भी कर सकते हैं अगर इस प्रकार का आपके सामने कोई सम आता है तो। देखो एक सम घनाभ के तो हमने कर लिए कुछ सम, अब घन के करते हैं। देखो पहले सिंपल ही उठाते हैं। पहला सम क्या लेता हूं मैं कि एक ठोस घन है और उसकी प्रत्येक भुजा की लंबाई कितनी है, आठ सेंटीमीटर है। प्रत्येक भुजा की लंबाई बोला उसने आठ सेंटीमीटर है। तो जो इसका संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल है, संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल का मतलब क्या, टी एस ए, और जो आयतन है, आयतन का मतलब क्या है, वॉल्यूम, ये बताओ क्या होगा, ठीक है, तो बता देंगे भाई। तो जो ये प्रत्येक भुजा की लंबाई कितनी है, आठ सेंटीमीटर, तो इसका मतलब क्या, जो ए है, ए का मतलब क्या, साइड, ये कितनी है मेरी, आठ है। जो ए है और ए का मतलब क्या है, साइड, ये कितनी है मेरी, आठ है। क्लियर। तो अब मेरे पास फॉर्मूला है ही, क्या फॉर्मूला, वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है क्यूब में, कि भाई ए का क्यूब, तो ए का क्यूब मतलब क्या, आठ का क्यूब करेंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच सौ बारह जो सेंटीमीटर, कितना आ जाएगा, पाँच सौ बारह मेरा राइट आंसर आ जाएगा। और T S A, T S A का मतलब क्या है, टोटल सरफेस एरिया। अगर आपको क्यूब का टी एस ए का टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला पता है तो आप कर दोगे। क्या बताया था मैंने कि सिक्स ए का square, six into A square कितना है, ए कितना मेरे पास आठ, तो ये कितना आ जाएगा, ये मेरे पास तीन सौ चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर जो है इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्लियर। तो देखो ये सिंपल था, अगर आपको फॉर्मूले पता है ना तो हमने एक मिनट में कर दिया। देखो साइड तो मेरे को पता ही है कितनी है साइड मेरी आठ, वॉल्यूम का फॉर्मूला पता होना चाहिए था कि जो ए का क्यूब है ना, ये वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है। एक कितनी है मेरी, आठ है, इसका क्यूब कर दो तो वॉल्यूम निकल आएगी। टोटल सरफेस एरिया क्या है मेरा, सिक्स ए स्क्वायर, ठीक है, तो इसका क्या कर दो, सिक्स और ए स्क्वायर की जगह ए आठ ही है, उसकी मल्टीप्लाई कर दो तो मेरा क्या है, टोटल सरफेस एरिया भी निकल आएगा, मतलब कि जिसको हम संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल बोलते हैं वो भी निकल आएगा, ठीक है, ठीक है। अब देखो एक घन का एक अच्छा सवाल करते हैं। अब तक तो बिल्कुल बेसिक था, ये तो सभी कर लेंगे और सभी को क्यूब के तो फॉर्मूले भी पता होंगे। चलो एक अच्छा सवाल करते हैं। अच्छा सवाल क्या है, मान लो मैं ये बोल दूं कि क्या, कि एक जो घन की प्रत्येक भुजा है उसकी कुछ भी लंबाई है, मान लो ए लंबाई है, एक घन की प्रत्येक भुजा की लंबाई क्या है, ए सेंटीमीटर है, और ऐसे ही चार घनों को जोड़ दिया जाता है और एक घनाभ बनाया जाता है। क्या बोल रहा है कि भाई एक मेरे पास ना घन है और इसकी जो प्रत्येक भुजा है ना उसकी लंबाई क्या है, ए सेंटीमीटर है, और ये बोल रहा है कि जो घन ये है ना ए सेंटीमीटर वाला, इसकी भुजा की जो प्रत्येक लंबाई है, ऐसे ही घन को क्या किया जाता है, ऐसे चार घन हैं, इन चार घनों को जोड़ दिया जाता है। ये चार घन है, देखो मान लो मेरे पास क्या कर रहा है ये कि चार घनों को जोड़ दिया जाता है। भाई एक घन हो गया, दो घन हो गया, तीन घन हो गया, चार घन हो गया, एक दो तीन चार। ये बोल रहा है इन सभी को जोड़ दिया जाता है और एक क्यूबॉइड मतलब कि एक घनाभ बनाया जाता है, ठीक है। क्या बनाया जाता है, एक क्यूबॉइड, एक घनाभ बनाया जाता है। देखो उसने प्रत्येक भुजा की लंबाई बताई थी, इसकी भी ए, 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 मतलब कि जो सभी भुजाएं है ना उसकी कितनी है लंबाई, ए सेंटीमीटर है। मैंने कितनी मान ली थी, ए सेंटीमीटर मान ली थी। देखो अगर इस तरीके का सम देता है तो इसमें आपसे पूछ भी सकता है कि टोटल सरफेस एरिया बताएं या फिर वही वॉल्यूम बताएं या और कुछ बताएं, कुछ भी पूछ सकता है। तो ये इस तरीके से सवाल को कैसे हैंडल करना है देखो, और तो बात सेम रहेगी, बस अलग क्या रहेगा वो चीज़ देखनी है आपने। देखो टोटल लेंथ कितनी आ गई मेरी, देखो यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक मेरी क्या है, लेंथ है। टोटल लेंथ कितनी आ गई, एक दो तीन चार, कितनी आ गई, चार। मतलब कि फोर ए जो है ये मेरी क्या आ गई, टोटल लेंथ आ गई।
कुल लंबाई जो है ये मेरी फोर ए आई। क्यों? एक दो तीन चार, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो मेरी टोटल लेंथ है वो कितनी आई है, फोर ए आई है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, लेंथ तो इंक्रीज हो जाएगी, जो ब्रेथ है ना चौड़ाई, चौड़ाई सेम रहेगी, चौड़ाई तो भाई सेम रहेगी क्योंकि सभी में चौड़ाई कितनी मानी है मैंने, ए सेंटीमीटर मानी है, और ऊंचाई भी सेम रहेगी क्योंकि ऊंचाई मैंने कितनी मानी है वो भी सेम मानी है, ए सेंटीमीटर मानी है। तो देखो यहाँ लिख सकता हूँ मैं, यहाँ या तो ये लिख लो लेंथ क्या रहेगी, इंक्रीज रहेगी, ठीक है, ब्रेथ क्या रहेगी, सेम रहेगी, और हाइट क्या रहेगी, हाइट भी क्या रहेगी, सेम रहेगी। तो इस पर एक सम करके दिखाता हूँ, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे किस तरीके से मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। देखो सम क्या है कि ये एक घन है, एक घन है और उसकी प्रत्येक भुजा और उसकी प्रत्येक भुजा की जो लंबाई है, भुजा की लंबाई है वह कितनी है, फाइव सेंटीमीटर है। कितनी है, फाइव सेंटीमीटर है। और ऐसे तीन घनों को जोड़ दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है, ऐसे तीन घनों को जोड़ दिया जाता है। कैसे तीन घन, जिसकी लंबाई फाइव सेंटीमीटर है प्रत्येक भुजा की, ठीक है। और क्या कर दिया जाता है, और एक घनाभ बना दिया जाता है, मतलब कि क्यूबॉइड बना दिया जाता है, और एक घनाभ बना दिया जाता है, ठीक है, एक घनाभ बना दिया जाता है। इस प्रकार से जो घनाभ बनना है ना, उस घनाभ का मैंने क्या बताना है, टोटल सरफेस एरिया, जिसको हम बोलते हैं संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल, बताओ क्या होगा, ठीक है। घनाभ का पूछा उसने। तो देखो अब मेरे पास एक घन है, उसकी कितनी बोले उसने, तीन घन जोड़ दिए, और प्रत्येक भुजा की लंबाई कितनी बोली उसने, फाइव फाइव और फाइव सेम। अगर मैं लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई की वैल्यू निकाल लूं तो जो मेरे पास है वह निकल के आ जाएगा। कुछ भी पूछ ले फिर तो मेरे पास फॉर्मूला है, फॉर्मूले में पुट करना और मैं निकाल दूंगा। अब देखो मेरी टोटल जो लेंथ होगी वह कितनी होगी, देखो पाँच दस पंद्रह, तो टोटल लेंथ कितनी होगी मेरी पंद्रह होगी। और मैंने बोल भी रखा है कि लेंथ इंक्रीज होगी, ब्रेथ हाइट बाकी सेम रहेंगे। तो लेंथ मेरी कितनी हो गई, देखो यहाँ से यहाँ तक पाँच दस पंद्रह, कितनी होगी टोटल लेंथ मेरी, पंद्रह हो गई, लिख सकता हूँ।
ब्रेथ सेम रहेगी कितनी, पाँच, और हाइट भी सेम रहेगी कितनी, पाँच। अब मेरे पास लंबाई भी पता है, चौड़ाई भी पता है और ऊंचाई भी पता है। अब कुछ पूछ ले मेरे से, मैं सभी निकाल दूंगा। उसने पूछा क्या, टोटल सरफेस एरिया पूछा। तो जो टोटल सरफेस एरिया होता है किसका, घनाभ का, क्या फॉर्मूला होता है? अगर आपने फॉर्मूला पता है तो आप एक मिनट में कहोगे two L B plus B H plus H L जो है सर, ये संपूर्ण पृष्ठ के क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है। तो टू एल क्या है, लेंथ पंद्रह इंटू ब्रेथ कितनी है five plus five into five plus height कितनी है फाइव और लेंथ कितनी है पंद्रह, ये मेरा निकल के आ जाएगा। तो ये कितना बना देखो, टू पिछहत्तर प्लस पच्चीस प्लस पिछहत्तर, तो ये कितना बन गया two into one seventy five और थ्री फिफ्टी जो सेंटीमीटर क्यूब है, ये मेरा राइट आंसर निकल के आ जाएगा। तो इस तरीके से जो सवाल दिया गया है कि इतने घनों को जोड़ दिया जाता है, तो मैं इस तरीके से हैंडल कर सकते हैं। बस सेम, बस ये चीज़ याद रखनी है कि जो लेंथ है ना, लेंथ देखो कितनी है, बाकी चीज़ें तो सेम रहनी है, ब्रेथ भी सेम रहनी है, हाइट भी सेम रहनी है, और उठा के फॉर्मूले में पुट कर देना। देखो कुछ नहीं किया, अगर मेरे को टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला पता था तो मैंने क्या कर दिया, उठाकर इस फॉर्मूले में इनकी वैल्यू पुट की है और कुछ नहीं किया भाई, ठीक है। तो इस तरीके से हम इस सवाल को कर सकते हैं, ठीक है। कर लोगे या फिर एक सम और करवाऊं? चलो एक सम और करवा देते हैं अब तो, नहीं तो बाकी नेक्स्ट वीडियो में करवा देंगे। चलो एक सम और देख लो। मान लो एक घनाभ है और क्या है, घनाभ है, और जो इसकी ऊंचाई है ना, हाइट है, यह कितनी है, सिक्स सेंटीमीटर है। घनाभ एक घनाभ है और घनाभ की जो हाइट है, ऊंचाई है, वो सिक्स सेंटीमीटर है, और इसकी लंबाई क्या है, चौड़ाई का वन पॉइंट फाइव गुना है। आगे उसने क्या दिया, इसकी लंबाई क्या है, जो चौड़ाई है ना, कितनी है, चौड़ाई का वन पॉइंट फाइव गुना है, ठीक है, सिंपल। अब मेरे को चौड़ाई नहीं पता तो कोई बात नहीं, पर चौड़ाई का भी, ओ सॉरी, लंबाई, चौड़ाई का नहीं पता तो चौड़ाई कितने है, वन पॉइंट फाइव गुना है लंबाई, लंबाई का, समझ गए। अब आगे क्या बोला उसने, और इसका आयतन जो है आयतन का मतलब और इसका जो वॉल्यूम है वो कितना दिया मेरे को, 900 दिया, ठीक है। तो उसने पूछा क्या भाई, सभी चीज तो दे दी, पूछा क्या उसने मेरे को, एक ही चीज रह गई उसके पास पूछने के लिए कि टी एस ए बताओ, टोटल सरफेस एरिया बताओ, किसका, घनाभ का बताओ, ठीक है, समझ गए। अब हाइट तो मेरे को पता है कितनी है, 6 सेंटीमीटर है, समझ गए। और वॉल्यूम उसने मेरे को दे रखा है, वॉल्यूम क्या दिया उसने, 900। अगर मैं वॉल्यूम का फॉर्मूला देखूं तो क्या होता है, length into breadth into height, किसमें, घनाभ में, क्यूबॉइड में होता है ये फॉर्मूला। तो वॉल्यूम उसने मेरे को दिया, कितना दिया, 900 दिया, ठीक है। हाइट उसने कितनी दी मेरे को, 6 दी, ठीक है। देखो हाइट भी मेरे को पता है, पर उसने एक चीज दी कि जो लंबाई है ना, ये चौड़ाई का जो लेंथ है ये क्या है, ये चौड़ाई का क्या है, 1.5 गुना है। तो मैं क्या मान लेता हूं, एक तो बी है ब्रेथ और इसके 1.5 गुना हो गया। मान लो मैंने एक चीज़ तो मान ली भाई एक है और एक मान ली 1.5 गुना, ठीक है, मैंने मान लिया तो मान सकता हूँ। तो बी है और बी के 1.5 गुना कितना हो जाएगी, 1.5 बी हो जाएगी। क्लियर, ये मैंने मान लिया, मान सकता हूँ, इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है मेरे ख्याल से, समझ गए। अब देखो, अब बात आती है, अगर मैं दशमलव को यहाँ से हटाऊं तो अपॉन में 10 चला जाएगा और 10 जाएगा इस तरफ जाके मल्टीप्लाई में हो जाएगा। तो मैं इसको ये लिख सकता हूँ 9000 इक्वल लिख सकता हूँ ना, सिक्स इंटू पंद्रह बी इंटू बी लिख सकता हूँ, क्योंकि मैंने दशमलव का चक्कर ही खत्म कर दिया, ठीक है। अब बी और बी क्या हो गया, स्क्वायर हो गया। बी और बी क्या हो गया, स्क्वायर हो गया। या फिर ये कर लो, इसको कट कर लो भाई साहब, कट किया कितना आ गया, सॉरी पंद्रह छिके नब्बे छः सौ, और छः से इसको कट करोगे कितना आ गया, 100 आ गया। और तो क्या बच गया मेरा, बी बच गया। बी बी स्क्वायर किसने के बराबर है, 100 के बराबर है। और खाली बी निकालूंगा तो क्या हो जाएगा, रूट सौ हो जाएगा। और बी की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास, 10 निकल के आ जाएगी। बी की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास, 10 निकल के आ जाएगी। अब मैं निकाल सकता हूँ।